चैप्टर है जिसमें मीनिंग्स काम कम आएंगे, भावार्थ ज्यादा काम आएगा। सप्तमः पाठः आरुणि श्वेतकेतु संवाद है। यानी इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के आरुणि श्वेतकेतु संवाद नामक पाठ से अवतरित किया गया है। इस अंश को छांदोग्य उपनिषद से संकलित किया गया है। यानी जो ये अंश है वो श्वेतकेतु एवं आरुणि के मध्य हुआ संवाद है, जिसमें ब्रह्मचर्य पालन, वेदाध्ययन और सांसारिक पदार्थों में सत्य ब्रह्म के भाषित होने की सम्यक यानी भली भांति चर्चा की गई है। तो आ, सबसे पहले यहां पर देखेंगे, साह द्वादश वर्ष उपेत्य चतुर्विंशति वर्षः सर्वान वेदान अधीत्य महामना अनुचानमानी स्तब्ध एआय। सह, सह माने वह, सह माने वह, वह कौन? आरुणि, ठीक है। वह कौन? श्वेतकेतु, ठीक है। श्वेतकेतु कौन था? श्वेतकेतु आरुणि का पुत्र था। तो सह यानी कि वह श्वेतकेतु द्वादश वर्ष, द्वादश मीन्स होता है बारह, सह माने वह, द्वादश माने बारह, वर्ष माने वर्ष, उपेत्य माने क्या? उपनयन संस्कार करा करके, यानी उपनयन संस्कार उपरांत चतुर्विंशति वर्ष, चतुर्विंशति वर्ष मतलब चौबीस वर्षों तक सर्वान माने सभी, वेदान माने वेदों को, अधीत्य माने पढ़ करके, महामना महान मन वाला, अनुचान मानी, अनुचान मानी का मतलब क्या होता है? महान मन वाला, महान मन वाला, और अनुचानमानी यानी आश्चर्यचकित सा होकर के। तो अनुचानमानी का अर्थ होता है बड़ा अकड़ वाला बन करके, अपने आप को बहुत विद्वान मानते हुए, यानी कि पूरा का पूरा घमंडी होकर के। स्तब्ध माने शांत होकर के, एआई माने लौटा है, लौटा है, एआई माने आए हो या एआई माने खड़े हो। यानी कहने का मतलब यह है कि वो बारह वर्ष में उपनयन संस्कारोपरांत अर्थात गुरु के पास जाकर के पिता के समीप आया और 24 वर्षों तक संपूर्ण वेदों का अध्ययन करके भी बिल्कुल शांत स्वरूप, कुछ न कहता हुआ, बिल्कुल महान मन वाला, आश्चर्यचकित सा, एकदम स्तब्ध होकर के खड़ा हो गया। स्तब्ध आए माने शांत होकर के आया है, शांत होकर के लौटा है। कौन? श्वेतकेतु। श्वेतकेतु कौन? आरुणि का पुत्र। सह माने वह, द्वादश वर्ष माने बारह वर्ष, उपेत्य माने गुरु के पास रह करके, चतुर्विंशति वर्ष चौबीस वर्षों के बाद, यानी जब बारह वर्ष का था तब गया था, 24 वर्षों के बाद सर्वान वेदान अधीत्य, सभी वेदों को पढ़ करके, सभी विद्या ग्रहण करके, महान मन वाला, महामन, महामना मतलब महान मन वाला, यानी कि महान तपस्वी वाला, महान तपोधन वाला महात्मा बन करके, अनुचानमानी, अनुचानमानी के यहाँ कई अर्थ हैं। अनुचानमानी का अर्थ है कि बड़े अकड़ वाला, अनुचानमानी का अर्थ है अपने आप को बहुत ऊंचा विद्वान समझते समझने समझने वाला, अपने आप को बहुत विद्वान समझने वाला, अकड़ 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 वाला, स्तब्ध माने शांत स्वरूप होकर के ए आय माने आया है, आया है और एकदम शांत खड़ा है। तम ह, और उससे, पितो उवाच, पिता बोले, श्वेत केतु, हे श्वेत केतु, यन्नु सौम्य, यन्नु सौम्य यत नु सौम्य इदम महामना अनुचानमानी स्तब्धो अस्युत तम आदेशम प्राक्ष्य। यानी उसके पिता ने उससे क्या कहा, क्या कहा पिता ने? तम माने उससे, तम ह उससे, पितोवाच पिता आरुणि बोले, श्वेत केतु, हे श्वेत केतु, सौम्य, हे सौम्य श्वेत केतु, यतनु तुम जो, यतनु का मतलब यहां पर यत धन नु तुम जो, सौम्य हे सौम्य तुम, इदम, इदम माने ये है जो, तुम जो, ये जो महामना महान मन वाले, अनुचानमानी बड़े अकड़ वाले, अपने आप को विद्वान मानते हुए, स्तब्धो बिल्कुल शांत होकर के, स्तब्धो अस्युत बिल्कुल शांत हो गए हो, शांत होकर के लौटे हो। आ, क्या तुमने अपने गुरु से, तम माने उनसे, आदेश माने आदेश, प्राक्षा माने पूछा, क्या तुमने उनसे आदेश पूछा है? श्वेत केतु आरुणेय आस, श्वेत केतु, श्वेत केतु आरुणेय आस, श्वेत केतु ने आरुणेय से कहा। अब यहां पर जो श्वेत केतु है उसका अर्थ और आरुणेय उसका अर्थ एक ही है। श्वेत केतु माने श्वेत केतु और आरुणेय का अर्थ होता है आरुणि का पुत्र। वो जो आरुणि का पुत्र श्वेत केतु से आस माने उसके पिता ने आस माने कहा, श्वेत केतु आरुणेय, आरुणि के आरुणि का पुत्र श्वेत केतु से उसके पिता ने आस माने कहा, तम ह, तम ह माने उसको, उसको, पितोवाच पिता ने कहा, क्या कहा? पितोवाच पिता ने कहा, तम ह माने उससे, आस माने कहा, और श्वेत केतु आरुणि, श्वेत केतु जो आरुणि का पुत्र है उससे उसके पिता ने कहा, श्वेत केतु हे श्वेत केतु वस ब्रह्मचर्यम, ब्रह्मचर्य में निवास करो, यानी ब्रह्मचर्य का पालन करो। नवई सौम्य अस्मत् कुलीनो अन अनुच्य ब्रह्म बंधु ही भवति इति। हे सौम्य, न वही हमारे कुल में, ना माने नहीं, वही माने हमारे कुल में, सौम्य माने आ, वही माने आ, मतलब न वही सौम्य अस्मत् कुलीनो, अनु अन अनूच्य ब्रह्म बंधु भवति इति, हमारे कुल में ऐसा कोई नहीं हुआ जो ब्रह्म बंधु की भांति हुआ हो, अर्थात जो एकदम अपने आप को भगवान समझ रहा हो, ऐसा हमारे कुल में कोई नहीं हुआ। नवई सौम्य, हे सौम्य नहीं हुआ, नवई नहीं हुआ, अस्मत् कुलीनो, हमारे कुल में, हमारे वंश में, अन अनूच्य, हमारे वंश में ऐसा कोई ऊंचे मन वाला नहीं हुआ, ऐसी कोई अकड़ वाला नहीं हुआ। ब्रह्म बंधु यु, ब्रह्म बंधु की भांति नहीं हुआ, भवती इति नहीं हुआ है, इसलिए तुम ब्रह्मचर्य में निवास करो। और एक बात यहां फिर से आप समझिएगा कि मतलब श्वेतकेतु के पिता, ठीक है, आरुणि कहते हैं कि हे श्वेतकेतु जाओ ब्रह्मचर्य में निवास करो, ठीक है। दूसरा अर्थ यह भी भावार्थ निकला, तो मेन भावार्थ आप समझिए कि नवई सौम्य अस्मत् कुलीनो, हमारे कुल में हे सौम्य ऐसा कोई नहीं हुआ जो अन अनुच्य, जो वेदों को ना पढ़ करके, अन अनुच्य का मतलब यहां होता है वेदों को ना पढ़ करके ब्रह्म बंधु यु भवती, ब्रह्म बंधुओं के समान हो जाता है। हमारे कुल में ऐसा कोई नहीं हुआ जो वेदों को बिना पढ़े हुए ही ब्रह्म बंधु हो जाए। और आपको तो अभी कुल मिला के पूरा ज्ञान है नहीं, तो श्वेत केतु के श्वेत केतु जो कि आरुणि का पुत्र है, उससे उसके पिता ने कहा, कैसे लिखोगे, उससे उसके पिता ने कहा कि हे श्वेत केतु, श्वेत केतु श्वेत केतु ने कहा कि हे श्वेत केतु, हे श्वेत केतु, वस ब्रह्मचर्यम, तुम ब्रह्मचर्य में जाओ, ब्रह्मचर्य में निवास करो, यानी तुम ब्रह्मचर्य को धारण करो। नवई अस्मत् सौ, नवई सौम्य, और हे सौम्य अस्मत् कुलीनो, हमारे कुल में जो है अन अनुच्य वेदों को ना पढ़ते हुए ब्रह्म बंधु ब्रह्म बंधु की भांति कोई नहीं हुआ। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं। येन माने जिससे, अश्रुतम माने बिना सुना हुआ, श्रुतम भवति सुना हुआ हो जाता है। येन माने जिससे, अश्रुतम श्रुतम भवति, जो ना सुना गया हो वो सुना हुआ हो जाता है। अमतम मतम अविज्ञातम विज्ञातम इति, अमतम मतम, अमतम माने न समझा हुआ, अमतम माने न समझा हुआ। यहां पे भवती में छोटा, जो यहां पे भवती में यड़ संधि है, इसलिए भवती धन अमतम, भवती और धन अमतम, तो इसका मतलब ये होता है कि जो न समझा हुआ होता है वो सम, मतम समझा हुआ हो जाता है, जो न सुना हुआ होता है वो सुना हुआ हो जाता है, और जो न समझा हुआ होता है वो समझा हुआ हो जाता है। अभिज्ञातम जो न जाना हुआ होता है वो विज्ञातम इति, वो जाना हुआ हो जाता है। कथम नु भगवा स आदेशो भवति इति, तो कथम माने क्या या कैसा। अब यहां पर श्वेतकेतु पूछता है पिताजी कथम, जब वो सुनता है, उन्होंने कहा कि जिससे क्या तुमने वो आदेश पूछा है जिससे जो सुना हुआ नहीं होता वो सुना हुआ हो जाता है, जो न समझा हुआ होता है वो समझा हुआ हो जाता है, जो न जाना हुआ होता है वो जाना हुआ हो जाता है। तो आरुणि का पुत्र श्वेत क्या कहते हैं कि नवई नूनम भगवंतः एतत् वेदैषु वेदिषु अर्ध्य एतत् वेदैष्यन कथम में नौ अवक्षन इति भगवान त्वेत मे तद्ब्रू तद्ब्रवीत्विति तथा सौम्य इति हो वाच। ना माने नहीं, नूनम माने निश्चय ही, नवई नूनम वह निश्चय ही, भगवंता माने वे हमारे गुरु। ठीक है, यहां पर भगवंता का अर्थ है हमारे गुरु। देखिए गूढ़ अर्थ है, आपको ध्यान से सुनने की जरूरत है, अगर आ गया तो आप कर नहीं पाएंगे अगर ध्यान से नहीं सुनेंगे तो। नवई नूनम भगवंतः एतत् वेदिश अवेदिषु, निश्चय ही भगवन यानी कि हमारे गुरु, निश्चय ही भगवंता हमारे भगवन गुरु, एतत् माने इसको, अवेदिषु, यहां पे एतत् एतत् अवेदिषु लिखा है, ठीक है, निश्चय ही वे हमारे गुरु इसको अवेदिषु माने नहीं जानते होंगे। एतत् यत एतत् वेदिष्यन, यत एतत् वेदिष्यन, अगर वे इसको जानते होते, कथम माने फिर किस प्रकार, मैं माने मुझको, ना माने नहीं, न न वक्षत इति, फिर वो हमको कैसे नहीं बताते। भगवान त्वेव, हे भगवान, अपने पिता से कहता है हे भगवान त्वेव तुम ही, मैं माने मुझको, तद ब्रवीत वो मुझको बताओ, तथा ऐसा ही हो, सौम्य इति होवाच, ऐसा ही हो यानी ठीक है मैं बताता हूं, सौम्य होवाच उनके पिता बोले। ठीक है, मतलब जब उन्होंने कहा क्या तुमने अपने आदेश गुरु से नहीं पूछा था, तो वो श्वेतकेतु कहता है कि निश्चय ही अगर हमारे गुरु वो आदेश जानते होते तो हमें अवश्य बताते। इसका मतलब हमारे गुरु वे आदेश को नहीं जानते थे, इसलिए आप ही अगर आप जानते हैं भगवान तो आप ही हे पिताश्री भगवान आप ही मुझको बताएं। तो अब यहां से पिताजी कहते हैं तथा सौम्य इति होवाच, ठीक है ऐसा ही होगा पुत्र, होवाच पिताजी बोले। देखिए यहां पर शब्दों के अर्थ के हिसाब से आप व्याख्या नहीं कर सकते, अर्थ नहीं निकाल सकते, अपने पास से भी कुछ शब्द मिक्स करने पड़ते हैं, पूरी एक्सप्लेनेशन तभी हो पाती है। तो आपको अपने शब्दों में यानी जैसी किताबी भाषा है जैसा हम बता रहे हैं इसी प्रकार लिखना, कोई नहीं काटेगा। ठीक है, तो आप समझिए, यथा सौम्य एकेन नख निकृंतनेन, सर्वम कार्षणायसम विज्ञातम। यथा माने जैसे, सौम्य माने हे सौम्य, एकेन माने एक, नख निक्रंतनेन माने होता है नख निक्रंतक यानी नाखून काटने वाली धातु से, सर्वम कार्षणायसम विज्ञातम संपूर्ण लौह तत्व समझ में आता है। तो फिर से समझो, यथा यथा सौम्य, हे सौम्य, यथा माने जैसे, एकेन माने एक, नख निक्रंतनेन नख काटने वाले से, सर्वम माने संपूर्ण, कार्षणायसम माने काले लोहे को, विज्ञातम माने जाना जाता है। यानी जैसे एक नाखून काटने वाले से काले लोहे की प्रत्येक वस्तु जानी जाती है, तो स्यात माने होता है, वाचरम्भणम माने वाणी मात्र का सहारा, विकारो नामधेयम नाम मात्र का ही विकार होता है। कृष्णायस कृष्णायसम इति एव सत्यमेव, और काला लोहा ही सत्य होता है। सौम्य स आदेशो भवति, वो आदेश होता है। यानी जैसे एक नाक नख काटने वाले से काले लोहे की प्रत्येक वस्तु जानी जाती है और विकार केवल नाम मात्र का है, जो वाणी का सहारा है, पर वह लोहा ही है, वही सत्य है। यानी आप जैसे फावड़ा कहें, कुदाल कहें, खुरपी कहें, हंसिया कहें, हैं, आप नख स्टेपलर मशीन कहें, लेकिन सब में लोहा है ना। जैसे हम मनुष्य हैं, पौधे हैं, पशु हैं, सब में एक ही आत्मा निवास करती, सब परम पिता परमेश्वर के बनाए हुए हैं और सभी में वही पांच तत्व ही विराजमान है। तो यही बात यहां पर कहते हैं कि जैसे सौ में एक नख काटने वाली नख काटने वाले वस्तु, जो नख काटने वाली लोहे की वस्तु, प्रत्येक लोहे की वस्तु जानी जाती है। एक नख काटने वाले से काले लोहे की प्रत्येक वस्तु जानी जाती है। विकार केवल नाम मात्र का है और जो वाणी का सहारा है, ठीक है, वाणी का सहारा। केवल हम लोग जैसे किसी लोहे की वस्तु को आकार दे देते हैं और वाणी से उसके भाव को प्रकट करने के लिए हम उसके अलग-अलग नाम दे देते हैं, तो नाम मात्र का ही सहारा है, लेकिन तत्व उसमें क्या है, लौह तत्व ही है। तो मुख्य तत्व क्या है, लौह तत्व है। तो फिर से समझो, यथा सौम्य हे सौम्य, जैसे एक नख काटने वाली से सर्वम कार्षणायतम विज्ञातम, समस्त लोहे की वस्तुओं का ज्ञान हो जाता है। स्यात वाचरणम केवल वाणी का विकार मात्र होता है, नाम मात्र का विकार होता है, जो मात्र वाणी का सहारा है। कृष्णायसम इति एव सत्यम, उसमें लोहा ही सत्य होता है, ठीक है, ठीक है, पर वो जो लोहा है, लोहा ही कृष्णायसम, कृष्णायसम इति एव सत्यम एव, तो वही काला लोहा ही सत्य होता है सौम्य। इस प्रकार सौम्य वो आदेशो भवति, वही आदेश होता है।
ठीक है, वही उपदेश होता है कि अगर गुरु आपको यह बता दे कि मतलब तुम भी ब्रह्म हो, हम भी ब्रह्म हैं, उस तत्व को बता दे कि नाम केवल अलग अलग है, तत्व सब में एक है, तो यही आदेश, यही उपदेश होता है। यथा सौम्य, जिस प्रकार सौम्य एकेन लौह मणिना, जिस प्रकार सौम्य एकेन लौह मणिना, एक सोने के ढेले से या लोहे की मणि से, लोहे की मणि कह दो, है ना, या सोने के ढेले से कह दो। यथा सौम्य एकेन लोह मणिना, जैसे, यथा माने जैसे, सौम्य एकेन लोह, लोह माने होता है यहां पर सोना है, यहां पर लोह माने लोहा नहीं है, लौह माने सोना होता है, लेकिन लोह यहां पर कहा गया है। लोह मणिना मतलब यहां पर सोने को कहा गया। यथा जैसे सौम्य, हे सौम्य, एकेन लोह मणिना, एक सोने की वस्तु। और आपको ये भ्रम में नहीं पड़ना है कि मैं गलत पढ़ा रहा हूं, आपको लगेगा मैं गलत पढ़ा रहा हूं, क्योंकि अगर आप किसी दूसरे प्रकाशन में देखेंगे तो इसका अर्थ दूसरा निकलेगा, किसी दूसरे प्रकाशन में देखेंगे, जितने प्रकाशन आप ले लेके आएंगे सब में अलग अलग अर्थ होगा, कुल मिला के भावार्थ सबका एक ही होगा, लेकिन अगर आप अर्थ मिलाएंगे तो सबका हिंदी अनुवाद अलग अलग होगा। सब विद्वानों के मतानुसार अलग अलग अपनी भाषा में हिंदी अनुवाद करते हैं, तो इसलिए यहां पर केवल भावार्थ से ही काम चलाना है, मीनिंग्स मायने नहीं रखते हैं। मीनिंग्स के हिसाब से चलोगे तो कोई हिंदी अनुवाद, हिंदी अर्थ नहीं निकलेगा, कोई बात आप तक नहीं पहुंचेगी। तो इसलिए ये इस पर कमेंट मत करना कि सर आपने सही नहीं पढ़ाया। आपको लगेगा मैंने सही नहीं पढ़ाया क्योंकि आप किसी दूसरे प्रकाशन की बुक से देखेंगे, तो हम किसी दूसरे तरीके से पढ़ा रहे हैं, हम अपने अनुसार पढ़ा रहे हैं, और जो मैं पढ़ा रहा हूं वो गलत नहीं है, ये इसकी गारंटी मेरी है। यथा सौम्य एकेन लोह मणिना, हे सौम्य, अब यहां पर कहीं पर लोहे की मणि भी लिखी होगी, अब चूंकि ऊपर लोहे का वर्णन हो चुका है, दो बार लोहे का वर्णन नहीं होगा, इसलिए यहां पर सोने का वर्णन है कि यथा सौम्य एकेन लोह मणिना, हे सौम्य जैसे एक सोने के ढेले से सर्वम लोहमयम विज्ञातम, सभी सोने की वस्तुएं जानी जाती हैं। सर्वम माने सभी, लोहमयम माने सोने से युक्त वस्तुएं, विज्ञातम माने जानी जाती हैं, समझी जाती हैं। स्याद वाचरमणम विकारो नामधेयम, यहां पर भी नाम मात्र का ही विकार होता है, जो वाणी का सहारा है। लोहमित्यम एव सत्यम, चूंकि सोना ही वह सत्य है और वही उपदेश है। क्योंकि आप नाक की बाली ले लो, अंगूठी ले लो, कान की बाली ले लो, आप चूड़ामणि ले लो, सब में सोना ही है। तो मात्र वाणी का सहारा है, लेकिन जो मेनली है वो सोना ही है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। जैसे एक नाखून काटने वाली वस्तु से संपूर्ण काले लोहे का ज्ञान हो जाता है और विकार केवल नाम मात्र का है जो वाणी का सहारा है, सत्य काला लोहा ही सत्य तत्व है, यही सौम्य आदेश होता है, ऐसा उन्होंने कहा। फिर कहा कि जैसे एक लोह मणि से संपूर्ण लोह मणि, अर्थात एक सोने की मणि से, एक सोने के ढेले से संपूर्ण सोने को समझा जाता है, संपूर्ण सो, सोने को समझ लिया जाता है, यानी कि एक सोने की वस्तु से प्रत्येक वस्तु जानी जाती है। वाचरण स्याद वाचराणम वाचारंभणम, वाचारंभणम माने वाणी का मात्र सहारा होता है जो नाम मात्र का विकार होता है। जबकि सत्य क्या है? सत्य है आपका स्वर्ण, सोना ही सत्य है। अब बात समझ में आ गई होगी और मैं एक साथ सभी के प्रश्नोत्तर करा दूंगा, तो आपको बस इतना पढ़ लेना है आराम से और इसको शेयर कर देना है। कठिन पाठ था इसलिए मैंने बहुत देर तक पढ़ाया है आपको, अब समझ में जरूर आ गया होगा, ठीक है। नहीं आया तो दोबारा फिर पढ़ लीजिएगा, पुराना वीडियो पढ़ लीजिएगा। अर्थ भले ही अलग अलग हो जाए लेकिन बात सब में सेम निकलती है। हर आदमी अलग अलग पढ़ाएगा आपको, लेकिन सभी सही पढ़ाते हैं लगभग, ठीक है। नब्बे परसेंट तो मैं मान लूंगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं मानूंगा कि सभी सही पढ़ाते हैं, लेकिन जिन्होंने पढ़ाया है वो सही पढ़ाया होगा। आ, बस वही है कि हम मान लो हम किसी और प्रकाशन से पढ़ करके पढ़ाए आपको, वे किसी और प्रकाशन से पढ़ करके पढ़ाए, चूंकि ये नया चैप्टर है, दो वर्षों से ही तीन वर्षों से चल रहा है, उन्नीस बीस इक्कीस, बीस इक्कीस बाईस, तीन वर्षों से चल रहा है, चौथे वर्ष है इस पाठ को, इससे पहले नहीं था, तो सभी के लिए नया है, इसलिए सभी अपने अपने अनुसार कुछ ना कुछ चेंजेस जरूर आपको मिलेंगे, तो उसमें आपको अन्यथा लेने की आवश्यकता नहीं है। बस हमने जो बताया है वैसे ही आप लिखना, नंबर नहीं कटेंगे।